अमर वलिदानी तात्या टोपी की पुन्नी इसमर्थी पर सौनाली परिवार शद्ध शुमन अरपित करता है इंदोर से भागे तो फेरी वाले जो रामपूर उत्तर प्रिदेश की निवासी हैं बेचवदत दिन के लिए इंदोर में कॉरेंटाइन थे बहां से बाग कर एक ट्रक में सवार होकर गुना निकले थे उन्हें मुरेना में पकड़ लिया गया है और बहां उनका सेंपल लिया गया है और जाज के लिए भेज़ दिया गया है जिसकी रिपोर्ट आना बाकी है वे कॉरोना संदिक थे उन्होंने गुना के मियाना में डब शाशन ने कॉरेंटाइन करके गैल में रखा है। उनका जमाज से कोई वास्तार नहीं है। शाशन नहीं है। नमस्कार भाईयों बहनों। कुरोना वाइरस की रोक थाम के लिए जो प्रयास किये जा रहे हैं सराणी है। मैं बधाई देता हूँ और जितने हमारे स्वास्त विभाग के करमचारी हैं। पुलिस के लोग हैं। नगरपालिका की करमचारी और सभी करमचारी प्रशासन के शासन के सफाई करमचारी। इन सब की जितनी प्रशंसा की जाए उतनी कम है। यह स्वस्त्र हैं। इनका उज्वल भविश्य और शासन को भी चाहिए। कि इनकी जितनी मांगे हैं उन पर गौर करके उनको दूर करें। और पत्रकारों को पत्रकारों का भी बड़ा चुनौती भरा काम है। सभी पत्रकारों को, सभी अधिकारियों को, करमचारियों को, मेरी ओर से शुब कामना है। धन्यवाद बढ़ाए। इस्तानी वीजी रोड पर हटी मील के पास आज सुबे सड़क के नारे का ग्यात व्यक्ति का शब मिला। पुलिस ने प्रात्मिक परिक्षड के बाद शीनाक्ति के प्रयास किये शुरू। नेगरपाली का दौरा आज नाना खेड़ी में सैनिटाइजर का छिड़काप किया गया। पुलिस अतिचक तरू नायक ने किया पैदल भ्रमर करनल गंज मार के साथ साथ आसपास की गलियों से निकल कर जानी हकिकत। और सभी अन्य दुकाने भी बंद रहेंगी और अपना जो दूर देवी का है वो 6-9 तक खुला रहेंगी। यह किसानों से संबंदित जो है मैटेरियल्स यह खाद भी यह दुकाने भी खुली रहेंगी। किसानों को अपने गाउं से आकर सामाल लेने की वी अनुमती है वो आ सकता है और सामाल लेकर अपनी जा सकता है। जो फालतु लोग गूम रहे हैं उनसे मेरा नोध है रिक्वेस्ट है कि वो जरा-जरा सी चीज के लेने के लिए घर से बाहना में। अपने घर में ही रहे हैं सुरक्षित रहे हैं आज अपन इतने सुरक्षित हैं तीन दिन का और समय हैं इसमें और स्वयोग प्रदान करें जिससे सोसल डिस्टेंसिंग का फालन होने से बीमारी से अपन बढ़ सकते हैं। साथ सबजी मंडी का बंद है कि चालूए ? सबजी मंडी जो है तोक की बंद रहेगी जो ठीले वाले हैं वो मौल्ले मौते में जाका है अपनी सबजी को बेज सकते हैं लोगों तक महुचा सकते हैं। चाचोड़ा थाना अंतरगत ग्राम चारणपुरा में कुए में डूबने से गोलू शहरिया की हुई मौत पुलिस ने मर्ग कायम कर की जाँ शुरू। आज थाना चाचोड़ा में ग्राम चारणपुरा के मदन सहरिया द्वारा रिपोर्ट की गई कि उसका ललका गोलू सहरिया गाउं के साबजने कुए पर नहने गया था जहां उसकी कुए में डूबने से मृत्ति हो गई है। इस रिपोर्ट पर धारा 144 CRPC के देद मर्ग कायम किया गया है एवं मृत्तक की लाश्का पीम अस्पताल चाचोड़ा में कराय जा रहा है। महमारी नियमों का उलंगन मुस्कान दूड डेरी संचालक का कटा 5000 का चालान। जिले में जारी लॉकडाउन के दौरान आवशक शेवाओं के अलावा निकलने वाले दुपईया बाहन चालकों के बाहन जब्तकर दर्ज होगी F.I.R. दिलावर खान, मंसुर, मंसुर, मगरपालिका, रादुबर के ओर से अस्पताल के लिए सेनेडाइजर मसीन बना कराई को अनुकरिनी उधारन किया पेश। हमने ये सेनेडाइज मसीन का निर्वान श्यम ही किया है, ये मशीन आटोमेटिक मसीन है जैसे ही आदमी इस पर खड़ा होता है, मसीन चालू हो जाती है, दस सेकेंड में सेनेडाइजर हो जाता है, हमने ये मशीन शास्किरताल को सम्मानी एज़ें महोदे, डाक्टर बियोम साहब की उपस्ति में भेट की है क्योंकि हम देखते हैं कि डाक्टर्स टीम पुरिश अदिकारी एसी लदिकारी तिंडात हमारी सिवा में लगे हुए हैं हमारी ये सोच थी कि हम उनके लिए भी हम भी कुछ करके दिखाएं कॉराणवायरस की चलते सोचल्डिस का पालन करते हुए डॉक्टर एल के सर्मा अपनी सेवाय दे रहे हैं आइए करते हैं उनसे कुछ बातचीत मैं डाक्टर एलके शर्मा संचाला कराय सोनोग्राफिक बुना अपने सभी बुना नगरवासियों को पढ़ाम करता हूँ और इस COVID-19 वायरस की महमारी के समय हम सबका ये करतब बनता है कि हम मिलकर के इसे लड़ाएं और इसे हम अवस्य पार पाएंगे मैं एक चुके चिकिसक हूँ और आवस्यक सेवाओं में की बज़े से हमें काम करना पड़ता है मैं अपने सभी सहर के गर्वती माताओं को विसेश करके निविदन करना चाहता हूँ कि किसी भी इस्थिति में घवडाएं नहीं हर बार सोनोग्राफी की आवस्यक्ता नहीं है कुछ विसेश परिस्थितियों में ही जैसे के एक स्वेसल जांच होती है जिसमें कि हम फीटल के रिस्क के बारे में जानकारी करते हैं जो 12-13 सब्ता में और एक जांच जो डिफेक्ट के लिए 19-22 सब्ता में होती है के अलावा जब डिलीवरी का वक्त आ रहा है पास में है तो उस समय एक डॉपलर जांच की आवस्यक्ता के दोरा नहीं हम सोनोग्राफी करवाने की कोशिश करें सरकार दोरा लिये गए ऑनलाइन विक्रे के निर्ने को लेकर बेपारियों ने जताया विरोध कहा लोकल बेपारियों को इस से भारी नुक्सान पहुँचेगा मैं गोपाल सरूप मंगल कुलोध मर्चेंट एस्टियोशन का अध्यक्स बोल रहा हूं और मेरी दुपान नम्री साड़ी सर्वावर के नाम से है मेरा जो सरकार ने जो डिसिजन लिया है ओनलाइन ओनलाइन कंपनियों को जो माल बेचने की परमिसन दिये उसका मैं भिरोत करता हूं क्योंकि उससे छोटे दुकानदारों को और छोटे कप्ड़ा वेफसाईयों को बहुत नुक्सान होगा क्योंकि लागडाउन के कारण उनकी इस्तिती बहुत खराब हो चुकी है उनको कर्मचारियों को तनखा और दुकान का किराया और बिजली के खर्च जे देने के बाद उनकी इस्तिती बहुत खराब है और आंगे वेफसाई की संबावनाएं भी कम है क्योंकि साधी का सीजन भी बहुत कम समय के लिए बचा है अब आंगे सकारात्मक फहल कलेक्टर ने बच्चों को किया गर्म दूद का वितरन बच्चों को विसकू टोष्ट भी खिलाए जरुवतमन्द परिवारों को बाटा शूका रासन मानव सेवा समीती द्वारा मेटर नीटी बार्ड जच्चा खाने में चाय और व्रेट का वितरन किया गया और लोगों को मार्क्स लगाने के लिए प्रेरित किया गया डॉक्डाउन के वीच इंसानों की मदद के लिए तो कई हाथ आ गया रहे हैं पर सडकों पर मिटकने वाले बेजवानों के लिए कोई भी मदद का हाथ अब तक आगे नहीं आया है हैसे में आर डी गुपता द्वारा इन बेजवानों के लिए अपने हाथ को आगे बढ़ाया और पश्यों के लिए चारा उपलब्द कराया बरकेड़ा गिर्द में नवाली के साथ दुष्खर्ब कर आरोपी हुआ फरार पीड़त की सिकायत पर बजरंगर थाना पुलिस ने दर्च किया मामला किसानों की भीविन समस्याओं के निराकरण के लिए मुखमंत्री शिवराज सिंग चोहां से प्रिदेश अद्यक्ष राहुल राज ने की भीविन न मांगे जैकिसान माने मुखमंत्री शिवराज सिंग चोहां से मैं कुछ बोलना चाहता हूँ बावजूद उसमें ना पढ़ते हुए इस सरकार आने के बाद करोना जैसी जो मामारी आई है वो है विशय कंभीर उस विशय में आपको सबसे ज़ादा अगर किसी की चिंता करनी चाहिए तो इस देश के किसान इस प्रिदेश के किसान की करनी चाहिए और आपने क्या किया जब आपको पता है और इन बातों के लिए आप पूर से चिल्ला रहे हैं खुदी जोर जोर से आवाज लगा रहे तो आप देख क्यों नहीं रहे हैं क्या इस समय में किसान को 160 रुप्य जो आप स्वें स्विक्रत करके गए थे आपके पूर के गारिकाल में उसको नहीं देना चाहिए क्याती वरिष्टी का पैसा जिसे किसानों की फसले खराब हुई थी जो उराहत राशी रुकी हुई है जो सभी किसानों को नहीं बटी है वो नहीं देनी चाहिए प्रदानमंत्री फसल बीमा का क्या वो नहीं बटना चाहिए पूर की सरकार ने कहा कि आपने आपके कारेकाल में अंच राशी जो राज़ी की होती वो जमा नहीं करी थी फिर कॉंग्रेस की सरकार ने कहा कि उनने जमा कर दी है तो अगर कॉंग्रेस ने जमा कर दी है तो पूर्व नगरपाली का अध्यक्षों के कारेकाल के समय को बढ़ाने की मांग की पूर्व नगरपाली का अध्यक्ष राजंद सिंग सलूजाने माननी मुख्कमंत्री जी से अन्रोद करना चाहूंगा कि मद्यप्रदेश की सभी नगरपाल काई सभी महापौर का भी कारकाल बढ़ाया जाए ऐसा मैं अन्रोद करता हूं माननी मुख्कमंत्री जी से इसे सेवा काफसर इस संकट की समय में सभी नगरपाल काउं को भी मिल सके आपसे अंडोध है हमारा प्रतिनी दी मंडल क्योंकि कुरोना संकट के कारण आपसे वोपाल आकर नहीं मिल पा रहा है और हमारे महापनगरपल का और महापनों के हमारे नेता आलोग सर्मा जी वोपाल में है मैं उसे अंडोध करूँगा कि अर्ली मुक्मंत्री जी से बात करके अगर इसमें भी कोई हल हो सकता हो तो हल नकालने की कोशिश करें जैहिं जैवारत यह टेक भी चपका केस सिल्पियों बासें समाच के लोगों ने विधाय गोपिलाल जाटब से मुलाकात की और समाच के विविन बंधों की परिशानियों की और ध्यान आक्रिशित करते हुए एक ग्यापान सौपा जिरायक साथ के मान भी इन लोगों तक किसी बिशार का राधन पहुचाए या इनको पूर्णा के छलते मदद दी जाए जिसके अंदर करत हमारे विधाय जीने मानिये कलेक्टर वोदे से पुरंक पोल लगा का चैटर की अल्यिक्तर थाइगा का कीना है कि इसी साथ के बार से भारे जीने मानिये के लिए से जोगों तक कैना है विधाय के दिसरी मानिये मदद दर रहें जोज़ागने अपने विदान सवा में गुना नगर पालिका की तर्ज पर पात पात पंचातों की बीच में गुरुप बनाकर राशन बातने की मांग की जिला प्रिशाशन गुना से भाईयों भेनों को मेरा नमस्कार लॉकडाउन के समय में कुछ समस्यां सामने आई है एक तो सबसे बड़ी समस्या है राशन की तो शासन को चाहिए प्रशासन को चाहिए कि जैसा शहरों में गुना में शुरू किया है नगर पालिका शेत में घरों में जाकर राशन देना वैसे ग्रामीन शेत्रों में भी करना चाहिए और पांच-पांच पंचायत की ग्रूप बना दें और राशन की दुकान वहीं पंचायत में जाके मोबाइल राशन शॉप यह चलाना चाहिए वहां जाके वित्रण करें दूसरी समस्या है अपने अपनी फसल बेचने की उसके लिए शासन को चाहिए कि वह खरीदी पंचायत स्तर पर करें या खरीदी केंद्र की संख्या और बढ़ा दें और साथ-साथ व्यापारियों को भी कुछ छूट दे जिससे कि वो जाके किसान के घर से फसल खरीच सकें मंडी टैक्स का जो नुकसान होगा वो शासन भरपाई करें आज की परिस्तितियां देखते हुए कि किसी भी कीमत पे जमघट नहीं लगना चाहिए और मंडी अगर हम खूलते हैं तो भीड बहुत लगे है जहां तक ग्रामीन शेत्रों का सवाल है इसमें रोजगार की योजना शुरू करने की बात प्रधान मंति जी ने कही है बहुत अच्छी बात है लेकिन उसमें एक समस्या यह कि मंड्रेगा में 160 रुपय मजदूरी है जबकि मजदूर 300 रुपय रोज में मिलते हैं ऐसी सि प्रथा पर रोक लगाने पड़ेगी और स्वयम साहता समूझ जो है महिलाओं के देज़गारों के सोसाइटी जो है इनको निर्मानकार का काम दिया जाए जिसे कि इनको रोजगार मिले और देज़गारी दूर हो अभी जो ठेकेदारी का सिस्टम है उसको हमको कही नगहीं तोढ़ना पड़ेगा, अब किसी भी शेत zach में आप देख लीजे, शराब का ठेकेदार तो मुचली का ठेकेदार, सड़क बनाने का ठेकेदार, बिल्डिंग बनाने का ठेकेदार, रेट माप्त करके सोसाइटियों को लाना पड़ेगा इससे बिरोजगारी दूर होगी पलायन दूर होगा यह कुछ सुजाव है और अगर आप सहमत है तो मुझे बताएं हम लोग इस पर चर्चा करें ऑनलाइनी चर्चा होगी क्योंकि हम मिलना ही सक रहे हैं अभी दौरे पर पूर 15 किलूमिटर दूर बना दिया रुठियाए खरीदी के अंदर 15 गाओं के किशानों को हो रही परेशानी रादुगण में ब्रजीश और संजीब रोज अपनी गाड़ी से चारा लेकर गायों को खिला रही हैं और कॉरोना फ्लेक्स लगा कर अपनी गाड़ी में लोगों को अचा गुरू कर रहे हैं कॉरोना वैश्विक महमारी फैल रही है इसी के संधर्व में मैं अपने विचार कुछ पंक्तियों के माध्यम से प्रस्तुत करना चाओंगे कि कॉरोना का संकट आया कैसी है ये महमाया उठी लेखनी कमिता लिखने लेकर भावों की धारा कोरोना को कैसी भगाएं विश्व भनने किया विचार और लोगडाउन कर मोदीडी ने कर दिया इसका उपचार माना विशमताएं लोग डाउन में चाएं परेशान मद्यम परिवाद लेकिन यदी विचार करें तो है इसमें ही देश उपचार अमेरिका इस्पैन इटली में ली इसने कई जान है और हम लड़ रहे डट कर इससे क्योंकि मेरा देश महान है गलिया सुनसान सेर्वी सुने घर में कैद हरस्ती है अब पता चला जिन्दगी महंगी और दौलत कितनी सस्ती है ऐसे मैं भी कुछ नोजवान नहीं रख रहे सरकार का मान और घरों से अपने भान निकल कर संकट में डाल रहे हैं परान इस स्थती में कुछ अनमूल रत्न कर रहे हैं खुद को कुरवान और डौक्टर और पुलिस के रूप में हैं ये स्वहम भगवान कल्योग के इस रावन को धर्ती से दूर भगाएंगे माक्स सैनेटाइजर और सोसल डिस्टेंस जैसे अस्त्रों को अपनाएंगे घर में रहकर ही हम सब इस वायरस को भगाएंगे बहुत जल्दी भारत में हम स्वर्ग तरा ले आएंगे हे जगदीश्वर हे प्रवु हाथ जोड मैं नमन करूं मिट जाए कोरोना संकट हो जाए नगजीवन शुरू इंदोर गुपाल उज्जेन में इसने खुब आहा कार मचाई मेरे गुनाबासी इससे करत रहे जंगल लडाई नियुमो का पालन कर गुना ने अपनी शक्ती है दिखलाई इसी कारण गुना में इसकी चाया तक ना पड़ पाई भारत है प्राणों से प्यारा इसे रखेंगे सदा सलोना कविता आज सुनाई जिसने नाम है उसका सोना और इसी के साथ मैं हमारे गुना नगर की समस्त चिकरशकगन, कलेक्टर महोदे, SP महोदे, समस्त पुलिश कर्मी और हमारे समास सेवियों को और हमारी गुना की समस्त नागर कोंटो मैं मेधी ओर से और संसकार परिवार की ओर से खोटी-खोटी धन्यवाद ध्यापित करना चाहूँगी घर में रहें, सुखी रहें, स्वस्त रहें, जै हिंद, जै भारत मैं द्व्याजी स्रिवास्तव, मैं अपनी मौम पे लिए एक सोंग गाने जा रही हूँ तू कितनी अच्छी है, तू कितनी बोली है, प्यारी प्यारी है ओ मा, ओ मा, कि ये जो दुनिया है, ये बन है काटो का तू फुल बारी है ओ मा, ओ मा, दुखन लागी है, मा तेरी अखियां मेरे लिए जागी है तू मेरे लिए जागी है तू सारी सा चत्यां मेरी निदियां पे अपनी निदियां भी तूने बारी है ओ मा, ओ मा, ओ मा, अपना नहीं तुझे सुक दुक कोई में मुसकाया, तू मुसकाय, में मुसकाया, तू मुसकायी मैं रो तू रोई मेरे हसने पे, मेरे रोने पे तू बलारी है ओ मा, ओ मामी, मा बच्छों की जहां होती है वो होते हैं किसमत वाले, जिनकी मा होती है तो कितनी शीदल है, तो कितनी शुंदल है, प्यारी प्यारी है ओ मा, ओ मा, तो कितनी अच्छी है, तो कितनी भोली है, प्यारी प्यारी है ओ मा, ओ मा, तो कितनी शुंदल है ते बतन ते ले लिए, दिल दिया है जान दे लिए ते लिए नम दिया है, तो कितनी शुंदल है तुने विए गजान दे लिए तू मेरा देमा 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 त तेरे, विल्दियां आपिए, तेरे, एक बात कुझे लेडिये, एक बात की देरे. किन्दों मुसरी मसिद्क नसाई मतुकं बगतिया मिना मुले जो कर इनको जुदा वजब नहीं कुदा है दिल दिया है दाने देंगे दिल दाने देंगे दिल दाने दाने देंगे मैं बजन देंगे जिसने सूरज की तरफ गोर से देखा होगा जिसने सूरज की तरफ गोर से देखा होगा उसकी आँखों में अधेरा ही अधेरा होगा जिसने सूरज की तरफ गोर से देखा होगा है लाख वो पैस करे अपनी सफाई लेकिन जुमे आइना सामने रख दूँगा तो फिर क्या होगा आइना सामने रख दूँगा तो फिर क्या होगा उसकी आँखों में अधेरा ही अधेरा होगा जिसने सूरज की तरफ गोर से देखा होगा कल हसी बाट ने निकला था जो महफिल महफिल वो अकेले में बहुत फूट के रोया होगा उसके आँखों में अधेरा ही अधेरा होगा जिसने सूरज की तरफ गोर से देखा होगा झाल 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 झाल